रहें दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत हमारे इस चनल पर आज हम समझने वाले हैं विदुद परिपत और विदुद दहारा के बारे में और साथ ही विदुद धारा के बारे में जो important बाते हैं उनको भी देखने वाले हैं तो सबसे पहले हम जानते हैं और परिपत को रास्ता ये बात आप जानते हैं और विदुद को इंग्लिस में लिटरस्टी करते हैं मतलब बिजली पहुंचाने वाली रास्ता समझे इसको तो बिजली किस से पहुंचाता है कून सा रास्ता है आप लोग जानते हैं कि तार जो होता है तार के द्वारा हम बिजली को एक जगे से दूसरे जगे ले जाते हैं, बस वही चीज़ आपको लिखना है, बट एक सही तरीके से होना चाहिए, अब जरूरी नहीं कि जो चीज, जो लाइन यहाँ पे लिखावा वही लाइन आप लिखेंगे, आप अपने हिसाब से बना करके भी इसे लिख सकत हैं, यहाँ पे देखें किसी विदुधारा के सतत और बंद परिपत को विदुधारा कहते हैं, विदुधारा मतलब electricity, मतलब current, बिजली के सतत और बंद परिपत को, मतलब वो बंद भी होना चाहिए, मतलब कि अगर उसको जो तार होता है, उसको अगर हम खुला रग दे, त उससे बहुत सारे जीव, जन्तु मरेंगे, current लगने के वज़ए से, लेकिन अगर हम उसको बंद कर दे, तो उससे नहीं होता, आप लोग तार में चो प्लास्टिक होता है, यहाँ पे मेरे पास एक चार्जर है, यहाँ पे आप देखेंगे, इसमें तार है, इसके ऊपर जो धारा मतलब की विधुत धारा, यानि बिजली का धारा, यहाँ पे देखेंगे, चालक सी होकर आवेस की परवा की दर को विधुत धारा कहते है, मतलब की चलाने वाले सी होकर विधुत आवेस, आवेस की परवा, मतलब आवेस की चलने की दर को विधुत धारा कहते है, अब जहां से चला रहा है वहां से आवेस की परवा की दर कोई विदुद्धारा करते हैं सिंपल सचीज़े और इसको अगर आप दूसरा तरीक की से लिख सकते हैं या फिर देखेंगे तो यदि किसी चालक की किसी अनुपरस्ट काट से टी समय में क्यों कुलंब आवेस परवावि होता है आवेस बटी समय मतलब यह आवेस और एक विदुद्धारा को यानि करंट को एक जगे से दूसरे जगे लाग जाने में जितना समय लगता है उस समय से अकर हम भाग दे दे तो विदुद्धारा आसानी से निकल जाएगा तो यह चीज है अब यहां पर है विदुद धारा मापने की यंत्र को इमीटर कहते है मतलब विदुद्धारा जिस यंत्र से जिस मसीन से मापा जाता है उसको इमीटर कहते हैं दूसरा है विदुद्धारा का SI मात्रक ampere होता है SI मात्रक ampere होता है यह बात याद रखिएगा और तिसरा है आवेस का SI मात्रक कुलंब या कुलंब होता है एक कुलंब 1.6 इंटू 10 पर पावर माइनस 19 electron के आवेस की तुलिय होता है इसको अगर आप याद नहीं भी रखते हैं लेकिन इतना याद रखिएगा कि आवेस का SI मात्रक कुलंब भी होता है आवेस का SI मात्रक और विदुधारा का SI मात्रक ampere यह चीज़ है अब विदुधारा हम समझ चुके हैं तो इसके बाद जो पॉइंट आता है कि विदुधारा कितने परकार क्यों होते हैं तो यह चीज़ समझे विदुधारा दो परकार क्यों होते हैं परतियावर्ती धारा और दिश्ट धारा यह दो परकार हैं परतियावर्ती धारा और दिश्ट धारा इसको हम देखते हैं देखिए पर्तियावर्ति धारा का डेफिनिशन अगर आपको लिखने के लिए कहा जाए तो आप किस तरीके से लिख सकते हैं, यहाँ पर देखिए जब धारा की दिशा खास समय अंतराल बदलती रहती है, पर्तियावर्ति धारा कहा लाता है, काफिए सौट है, आप चाहें तो यहाँ तक भी लिखके छोड़ सकते हैं, यहाँ पर आगे भी हम समझाते हैं भी आपको, देखिए जब धारा की दिशा, मतलब जो भी क्रंट जारी है, उसकी दिशा अगर खास समय अंतराल बदलती रहती है, कभी इधर, कभी इधर से इधर, मतलब समिझे कभी यहाँ स यहाँ गया, फिर यहाँ से यहाँ आया, इस तरीके से अगर बदलती रहती है, एक खास समय में, तो वो परतियावर्ती धारा है, यहाँ पर देखिए यह चालक की सतर पर प्रभावित होता है, मतलब चालक जो होता है, उसकी सतर पर प्रभावित होता है, परतियावर्ती ध और दूसरा है दिश्ट ध्रह्तोस यहां पे डेखें वैसी धारा जिसके परिनाम या तो स्पषर होते हैं या पर तियावर्ती लेकिन धारा एक धिजिसा में वहती रहती है यहां पर देखिए इसको अगर आप सौटकट में लिखेंगे तो इतना लिखनी के जुरूएत नहीं है यहां पर जैसे पर परतियावर्ति धारा में कि यह खास मैंत्राल अपनी दिशा बदलते रहता है उसी तरीके से इसका विपरित होगा कि दिश्ट धारा हमेशा एक ही द इस तरीके से बदलते रहेगा काफी सिंपल लेंग्वेज में आप समझ चुके हैं सो आई होब कि आप लोग समझ गया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि आपको इसी तरीके की कॉंटेंट यान वीडियो मिलते रहेंगे और चैनल के जो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकोन मिलेगा उसको अल पर जरूर किलिक करें